Genius Shiksha YouTube channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम दो hindi story लेकर आया हूं जो बहुत ही मोटिवेशनल और interesting है। तो चलिए बिना देर किए हुए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले आज के इस क्लास को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप जो है ना बाद में भूल जाते हैं। और आप आज के इस क्लास को लास्ट तक और प्रत्येक वर्ड्स को ध्यान से देखिएगा और इसमें जो matra लगा है ना उसको भी आप ध्यान से देखिएगा, ताकि आपको जो है ना हिंदी पढ़ने के साथ-साथ हिंदी लिखना भी आ जाए। तो चलिए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। तो पहला मोटिवेशनल story है खुद को पहचानो। story काफ़ी interesting और मोटिवेशनल है, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। पढ़ने के साथ साथ जो है ना आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए, एक जंगल में एक कौवा रहता था। वह बड़ा ही खुश और मस्ती में रहता, पर एक बार उसे जंगल में एक बहुत ही सुंदर पक्षी दिखाई दिया। वह तुरंत उस पक्षी के पास गया। उस पक्षी का रंग सफेद था। कौवे ने इस पक्षी से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? पक्षी ने हंस कर कहा, हंस। कौवा बड़ा खुश हुआ और खुश होकर कहा, यार तुम तो बहुत सुंदर हो और तुम्हारा रंग भी सफेद है। तुम्हें तो जिंदगी जीने में बड़ा मजा आता होगा।
हंस ने कहा, नहीं, मुझसे ज़्यादा भी कोई और सुंदर है। अब कौवा हैरान हो गया और कहा, वो कौन है जो तुमसे भी सुंदर है? हंस ने कहा, तोता। अब कौवा ने वहाँ से तुरंत उड़कर तोते के पास पहुँचा। अब कौवा उसे देखकर हैरान हो गया। तोते के गले लाल रंग और तोता हरे रंग का था। कौवे ने उससे कहा, यार तुम तो बड़े खुश रहते होंगे, तुम इतने शानदार जो दिखते हो। तोता मायूस हुआ और कहा, नहीं, मुझसे भी शानदार और सुंदर तो मोर है। अब कौवा वहाँ से उड़कर मोर को ढूँढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा, लेकिन मोर उसे नहीं मिला। लेकिन कुछ दिन बाद उसे पता चला कि मोर शहर में चिड़ियाघर में है। अब कौवा चिड़ियाघर पहुँचा और उसने मोर को देखा कि वह एक बड़े से पिंजड़े में बंद है और बहुत से लोग इसके साथ फोटो खिंचवा रहे थे। यह देखकर कौवे को थोड़ी जलन हुई कौवे ने मोर के पास गया और कहा, यार तुम्हारी जिंदगी में तो मजे ही मजे है। मोर उदास हुआ और कहा, किस बात के मजे, मैं भले ही दिखने में शानदार और सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी जिंदगी इस बंद पिंजड़े में ही गुजरने वाली है। मोर ने कौवे से कहा, यार तुम तो बहुत किस्मत वाले हो, खुले आसमान में जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हो और अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से जी सकते हो। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना कि जिंदगी में कभी भी अपनी तुलना किसी से मत करना, वरना एक दिन ऐसा जरूर होगा कि तुलना करके उसके जैसा तो कर नहीं पाओगे और फिर तुम्हारे पास भी वक्त नहीं होगा खुद का कुछ कर पाने की। तो फ्रेंड्स, इस story में बस इतना ही। चलिए हम आगे जो है ना दूसरा story भी हम इसी क्लास में जो है ना हम पढ़ना सीखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये जो दूसरा story है गांव के लड़के, ये भी काफ़ी interesting और मोटिवेशनल है। प्लीज़ इसको भी आप अच्छे तरीके से ध्यान से सुनना और देखना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यह कहानी है एक गांव के लड़के की।
घर की मजबूरी और पैसों की कमी की वजह से वह दूर शहर काम करने के लिए जाता है ताकि वहाँ से वह कुछ पैसे कमा पाए, जिससे उसका और उसके घर वालों का खर्चा पूरा हो पाए। वह लड़का काफ़ी दिनों तक काम की तलाश करता है और आखिरकार उसे काम मिल जाता है। वह लड़का अपना सारा काम पूरी ईमानदारी और मेहनत से पूरे दिन करता है। यह देखकर उसका मालिक खुश हो जाता है। अब छह महीनों तक ऐसे ही चलता है। छह महीने बाद वह लड़का अपने मालिक को कहता है, अब मैं कुछ दिनों के लिए वापस अपने घर जाना चाहता हूँ। और उस लड़के को पूरी उम्मीद थी कि उसका मालिक उसे घर जाने से नहीं रोकेगा, लेकिन उस लड़के के सोच से विपरीत उसका मालिक कहता है, नहीं, तुम्हें दो महीने का थोड़ा और काम करना है और फिर उसके बाद अपने घर जा सकते हो।
लड़के को थोड़ा गुस्सा आता है, लेकिन वह अपने गुस्से को शांत करके मालिक से पूछता है, बताइए मालिक, कौन सा काम है? उसका मालिक कहता है, हमें एक घर खरीदना है। तुम पूरे शहर में घूमो और तुम्हें जो सबसे अच्छा घर लगे वह घर खरीद लो। और जैसे ही यह काम खत्म हो जाता है, तुम वापिस अपने घर कुछ दिनों के लिए जा सकते हो। यह सुनकर वह गांव का लड़का खुश हो जाता है और जल्दी जल्दी घर को खरीदने का काम खत्म कर देता है। वह मालिक के पास जाता है और कहता है, मालिक, मैंने सबसे अच्छा घर आपके लिए खरीद लिया है। मालिक हैरान हो जाता है और कहता है, सिर्फ दस दिनों में तुमने अच्छा सा घर खरीद भी लिया। गांव का लड़का कहता है, हाँ, ये घर काफ़ी बढ़िया था, इसलिए मैंने खरीद लिया। और कहता है कि क्या अब मैं अपने घर कुछ दिनों के लिए वापस जा सकता हूँ। मालिक कहता है, नहीं, तुम सिर्फ दो दिनों के लिए अपने घर वापस जा सकते हो। गांव का लड़का कहता है, अरे मालिक, मुझे गांव जाने में ही एक दिन लगेगा, तो कैसे भला मैं दो दिनों में वापस आ जाऊं? मुझे मेरे परिवार के साथ वक्त भी बिताना है। मालिक खुश होकर कहता है कि अब से तुम हमेशा अपने परिवार के साथ ही रहोगे। जो घर मैंने तुम्हें खरीदने के लिए कहा था, वह घर तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए मेरे तरफ से एक तोहफा है। यह सुनकर वह गांव का लड़का खुश होने के बजाय मायूस हो जाता है और कहता है, अगर मालिक आपने मुझे पहले कहा होता कि ये घर आप मेरे लिए खरीद रहे हो तो मैं थोड़ी और जानकारी प्राप्त करके इससे और अच्छा घर खरीदता। मालिक ने कहा, मैंने तुम्हें दो महीने दिए थे और दस दिन में खरीद कर तुमने तुम्हारा।
नुकसान किया है। इसी तरह जिंदगी में भी हमारे साथ यही होता है। कहानी में जो मालिक था वह असल में वक्त था और हमेशा वक्त जाने के बाद कहते हैं कि अगर मुझे पता होता तो मैं इससे भी अच्छा कर देता। इसलिए आप अभी ज़िंदगी में जो भी कर रहे हो उसे पूरे जुनून और मेहनत के साथ कीजिए। क्या पता आप आज जो काम कर रहे हो वो आने वाले समय में आपकी ज़िंदगी बदल दे। तो फ्रेंड्स, आज के इस hindi reading practice के क्लास में बस इतना ही। आज का दोनों story आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आज के इस क्लास को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस क्लास के माध्यम से hindi reading practice करते रहें। और आप जो है ना हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, यानी अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं, तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन दिख रहा है ना उसको ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब भी क्लास कराऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके मोबाइल पर मिलता रहे। जय हिंद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट हिंदी के क्लास में एक नए story के साथ।